आउज बिल्लाय आपने शाहितान रजी मिसम्मने क्लास सिक्स जर्नल साइंस पॉपक आगे चेंज राउंड अस तो बच्चो हम इसी लेसन को कंटीनियू कर रहे हैं आज इसमें दो पॉइंट साते हैं रिवर्सिवल चेंड और इर्रिवर्सिवल चेंड मिसाल की तोर पर वो तब्दिली जो हम करते हैं जैसे हमारे पास मिसाले हैं मैल्टिंग ओफ आइस इंटु वाटर यानि यह का पिगलना जिसको हम पाड़ी में कहते हैं कोरा और उसमें क्या होता है जब वो पिगलता है तो पानी बन जाता है और दोबारा इस पानी को ठंडा करने के बाद दोबारा हम वोई यह हासल करते हैं और दूसरी मिसाल इसकी है फोल्डिंग ओफ पेपर यानि एक काज़ होता है जब हम उसको फोल्ड करके रखते हैं यानि बंद करते हैं उसके अंदर भी यही तबदीली रोइनमा होती है और तीसरी मिसाल जो है मिसाल के तोर पे हमारे पास हॉट मिलक गरम दूद है तोर दूद मिलक और उसको हम या करते हैं थनडा करते हैं या फिर क्या होता है या जो उबाल गया जाता है जो फिर आखरान गरम रखते हैं यह भी एक किसम की तब्दीली है तो इसको हम कहते हैं reversible change यानि तगयर और तबदर और उसके बार दूसरी इसकी किसम आती है irreversible change यानि वो तबदीली जो फिर नहो मिसाल के तोर पर a change which cannot be reversed यानि वो दबारा हासल हम नहीं कर सकते हैं उसकी मिसालें इस तरीके से हैं मिसाल के तोर पर burning of candle जैसे हमारे पास मोबती है शमा जिसको हम कहते हैं तो उस शमा को जब हम जलाते हैं तो जल के खतम हो जाती है यानि वो वापस तबदील नहीं होती है नमबर दूसरी मिसाल जो है brushing of crackers जैसे हमारे पास पटाखें बगारा आ जाते हैं तो उसके बाद उनके अंदर कोई तबदीली भी नहीं आती है ना वो वापस आ सकते हैं और तीसरी मिसाल जो है बचो cutting of trees जब हम द्रखत काटते हैं तो वो कटा हुआ द्रखत फिर वापस उग नहीं सकता अगर हम उसको root से निकाल देंगे तो यह थी आज की हमार इसी लेसन में दो मैंन पर्ट्स थे रिवर्सिबल चेंड और रिवर्सिबल चेंड इसी लेसन को हम इंशाल्ला कल या परसूं हम continue करते हुए इसकी exercise भी इंशाल्ला करेंगे